हेलो टू एवरीवन, जय हिंद। और मैं आपका सभी का स्वागत करता हूं हमारे डिफेंस अड्डा यूट्यूब चैनल के ऊपर। मेरा नाम है अतुल धीमान और आज मैं आपके लिए अगेन बहुत ज़बरदस्त कंटेंट लेकर आया हूँ एमसीक्यू एमसीक्यू की फॉर्मेट में। और आपसे मैं यही अपेक्षा करता हूँ, यही एक्सपेक्टेशन रखता हूँ कि आप पूरे दिल से, दिमाग से इस सेशन को अटेंड करके अपनी जो नॉलेज है उसको बढ़ाएंगे और एग्ज़ाम में सफलता पाएंगे। क्या बात है, है ना। तो सुबह का टाइम है और मैं आप सभी का स्वागत कर रहा हूं। गुड मॉर्निंग, जय हिंद टू एवरीवन, राइट। तो I want कि एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए, थोड़ा लाइक भी कर दीजिए, ठीक है। और आ, हम शुरू करते हैं अपनी क्लास को, ठीक है। तो let's begin with the session. कितने बच्चे हैं जो आ चुके हैं? जो हमारी एक प्रोसेस होती है, जैसे अकबर की प्रोसेस थी झरोका दर्शन, वैसे हम भी कर लेते हैं थोड़ा सा दर्शन। नीलम, पारुल, अभिषेक गुप्ता, अंकिता, दीपक, ऋतिक, प्रगति प्रधान, विकास यादव, आपकी क्लास के टाइम पेड होती है इसलिए नहीं आ पाते। अच्छा, आपके टाइम, आपकी क्लास के टाइम पे पेड क्लास होती है इसलिए हम आ नहीं पाते, रिकॉर्डिंग देखते हैं। कोई बात नहीं यार, कोई बात नहीं, नुकसान नहीं होना चाहिए किसी का, दैट्स वो very important. Pooja, Harsh Parihar, Lavi, Bharti and Janvi, Ananya, Paramjeet, Siddhartha, Triveni, Harsh, Robin, Prerna, Pranoy, Akhil, very good morning यार, बड़ा मज़ा आता है आप सबके नाम पढ़ के। और एक दिन ज़रूर मुलाकात ज़रूर होगी अगर इसी तरीके से आगे बढ़ते रहे, राइट। चलिए, तो बगैर किसी देरी के शुरुआत करते हैं अपनी क्लास को, है ना, क्लास को शुरुआत करते हैं। Now understand this point, understand this point कि बच्चों मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूँ पूरी मेहनत करके, है ना, बहुत मेहनत करके मैं आपके लिए एक चीज़ लेकर आ रहा हूँ। वो चीज़ आने वाली है आपकी फिफ्थ जनवरी। आज कितना है? आज कितनी है? फोर्थ जनवरी। कल जो है आपके लिए एक मेहनत करके एक कंटेंट लेकर आ रहा हूं, ठीक है। वो है सुबह आठ बजे एएम, सुबह आठ बजे ये कंटेंट आएगा। ये है अपना जनवरी से लेकर दिसंबर तक का कंप्लीट डिफेंस करंट अफेयर। आपके जितने भी डिफेंस के एग्जाम हैं, चाहे वो CRPF, BSF, ITBP, SSB, army, navy, air force, Agniveer, whatever the exams are there, कोई भी एग्जाम आपके लिए है, आपको बस ये डेढ़ दो घंटे की क्लास लगानी है या एक डेढ़ घंटे की क्लास लगानी है। पीडीएफ अपने पास डाउनलोड कर लेना है और आपका जितना भी जनवरी से लेकर दिसंबर तक का करंट अफेयर होगा बच्चों, आपने बस उस पीडीएफ से रिवाइज करना है। समझ आ गया? तो आपका जो आ, आपके जो उस्ताद जी हैं, आपके जो मेंटोर हैं, वो आपके लिए मेहनत कर रहे हैं।
और आप जो है ये डिफेंस करंट अफेयर करके अपने दो से तीन या चार सवाल जो होते हैं मल्टीपल एग्जाम्स में, तो बहुत सारे एग्जाम्स में तो बहुत अच्छे अच्छे सवाल पूछे जाते हैं, तो वो सवाल जो है आप पूरे तरीके से सॉल्व कर पाएंगे और जो आपका लक्ष्य है यहाँ तक पहुँचने का वो आप ज़रूर अचीव करेंगे, मैं उम्मीद करता हूँ। चलिए, तो आज की क्लास में यही था जो मैं आपसे बोलना चाहता हूं। एक बार, एक बार अगर आपको ये अच्छा लगा होगा तो आप ज़रूर एक बार मुझे टाइम और डेट नोट करके बता दीजिए कमेंट सेक्शन में। जैसे आप आंसर्स लिखते हैं ना, वैसे ही एक बार टाइम और डेट ज़रूर इधर लिखिए, मेंशन कर दीजिए कि sir we will be there at eight o'clock in the morning. हम आठ बजे सर इस सेशन में आ जाएंगे, सुबह आठ बजे पाँच तारीख को, मतलब कल को। एक बार ज़रूर लिखिएगा, ज़रूर एक बार मेंशन कर दीजिए, ठीक है। अरे वाह, आज तो मतलब कमाल ही हो गया, आज तो पंछी की तरह ये स्लाइड घूम रही है। अच्छा है, चलो चेंजेस करने चाहिए। ये बच्चा है आप ही की तरह, आ, ये देख रहे हैं आप, ये मेडिकल साइन है, प्लस साइन है, रिकमेंड हो चुका है, मेडिकली फिट हो चुका है, मेरिट में भी आ चुका है। इस बच्चे का नाम क्या है बच्चों? इस बच्चे का नाम है सूरज, है ना। अरे एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, <clears throat> ये मतलब हमने ज़्यादा ही चेंज कर दिया इसमें, ज़्यादा ही आर्टिस्टिक चीज़ें कर दी। सूरज है ना, सूरज है ना। इस बच्चे का ऑल इंडिया रैंक है हंड्रेड, कहाँ पे? CDS एग्जाम में, आईएमए में ये बच्चा जाने वाला है, आईएमए में ये जाएगा, ठीक है। तो इसके साथ हम बात करेंगे, आप ही जैसा देखने वाला बच्चा है और बहुत मेहनती बच्चा है, right. And this is about me, I have appeared for the prestigious UP, UPSC interview. And last but not the least बच्चों, जो भी लेना चाहते हैं अच्छी गाइडेंस, अच्छी मेंटोरशिप, अच्छा कंटेंट, पीडीएफ फाइल, सारा कुछ, तो ये डिफेंस का महापैक है, one stop solution for everyone. कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, यहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। इसको आपने याद रखना है वाई फाइव एट एट, ये रेफरल कोड है बच्चों, जो आपने हमेशा याद रखना है जब भी आपने कोई भी एग्जाम को परचेज करना है, कोई भी कोर्स को परचेज करना है। और ये बच्चों आपकी डिफेंस की टेस्ट सीरीज है, सारे डिफेंस की टेस्ट सीरीज है। जो बच्चा एबीसीडी जानता है वो ये टेस्ट सीरीज ले ले, मतलब जिसको बेसिक पता है वो ये टेस्ट सीरीज ले सकता है। लेकिन रेफरल कोड आपको पता है कौन सा इस्तेमाल करना है, Y five eight eight S, S for S for Sweden, S for Sweden, ठीक है। तो ये साढ़े तीन सौ, तीन सौ रुपए की टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएगी। ये एफकैट के कोर्सेज है, इसमें भी आपने रेफरल कोड वाई फाइव एट एट ही इस्तेमाल करना है। और आज हम लोग शुरू करेंगे बगैर किसी डिले के। मैं थोड़ा चेंज करके लाया हूं, तो ज़रूर आप इस चीज़ को ऑब्वियसली आप थोड़ा सा इसको अप्रिशिएट भी करेंगे और इससे हम लोग सवाल भी समझेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करें। क्या शुरू करें अपनी कक्षा को? जल्दी बताइए, कक्षा को शुरू किया जाए।
जल्दी बताइए, है ना। चलिए ओके, नाउ सवाल नंबर वन है आपके सामने, ये रहा, है ना। Indian Railway has commissioned the first GCT at which of its division? Indian Railway ने पहला कमीशन किया है जीसीटी कहां पे? यार ये कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चलेगा चलेगा। बताइए जल्दी बताइएगा, जल्दी जल्दी जल्दी, क्विक, एकदम फटाफट इसका आंसर निकलना चाहिए कि हमारी भारतीय रेल ने कमीशन किया है जीसीटी इंजन कहां पे? जल्दी जल्दी जल्दी। वेरी गुड उपासना, बहुत जल्दी सवाल आ, उत्तर दे दिया आपने, अच्छा लगा आपके उत्तर को देख के। आसनसोल, विजयवाड़ा, प्रयागराज या फिर रायपुर? हाँ क्विक फटाफट आंसर दीजिएगा। Paramjeet, Lavi, Triveni, SK, Praharsh, Ankita, very good very good. Without wasting any time let's talk about the answer. तो आंसर क्या है बच्चों इसका? इसका आंसर क्या है बच्चों, जल्दी बताइएगा। इसका आंसर है अपना आसनसोल। तो आसनसोल इसका सही उत्तर है, आसनसोल। सो इंडियन रेलवे ने कमीशन किया है पहला गति शक्ति, है ना। तो फर्स्ट याद रखिएगा, it is the first Gati Shakti multi modal cargo terminal, है ना, GCT in Asansol division. Asansol division किसका पार्ट है? It is the part of Eastern Railways, it is the part of Eastern Railways. और ये जो पूरा प्रोजेक्ट है, ये जो पूरा प्रोजेक्ट है, ये प्रधानमंत्री गति शक्ति प्रोग्राम के तहत चल रहा है, प्रधानमंत्री गति शक्ति प्रोग्राम के तहत चल रहा है। सर सिर्फ एफकैट की भी टेस्ट सीरीज है, एफकैट की भी टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएगी, मैं आपको बता दूंगा, टेंशन मत लेना। बट उसमें रेफरल कोड आपने क्या लगाना है, वाई फाइव एट एट एस लगा लेना है, तभी आपको जो है वो मिलेगा, ठीक है, बेनिफिट मिलेगा। चलिए नेक्स्ट सवाल देखें, नेक्स्ट सवाल देखें, फटाफट कूद जाओ नेक्स्ट सवाल पे। Annual summit of the India Global Forum has been organised in which city? तो इंडिया ग्लोबल फोरम का जो एनुअल समिट है बच्चों, एक बार लाइक जरूर कीजिए और शेयर जरूर कीजिए, मेहनत लगती है ना इस काम को, प्लीज कीजिएगा। तो annual summit of the India Global Forum has been organised in which city? Chennai, Bangalore, Delhi या पुणे? जल्दी आंसर दीजिएगा। वेरी गुड, आपके आंसर्स की भरमार मिल रही है मुझे आज, थोड़ा सा ज्यादा ही आप आ, आ, उत्तेजित हैं, बढ़िया चीज कर रहे हैं आप, वेरी गुड वेरी गुड। तो यहाँ पे क्या आंसर मिल रहा है मुझे? यहाँ पे बच्चा कह रहा है सर डी होना चाहिए, बट नहीं बच्चे, इसका आंसर है बेंगलुरु। बेंगलुरु, कर्नाटका, बेंगलुरु इसका आंसर है बच्चों। ये कौन सा है? इंडिया, याद रखिए, इसको लिख भी लीजिए, India global, India global Forum, India Global Forum ये कहां पे है बच्चों? पुणे में नहीं, इट इज इन बेंगलुरु। कहां पे है बच्चों? बेंगलुरु में है। जल्दी लिखिएगा कहां पे है इंडिया ग्लोबल फोरम? बेंगलुरु में। सबके सब लिखेंगे बेंगलुरु, यहीं से याद रख लेंगे बेंगलुरु में ये फोरम है। जल्दी नेक्स्ट सवाल देखते हैं, नेक्स्ट सवाल। अच्छा ये पुराना सवाल है लेकिन फिर भी कर लेते हैं। Third Arctic science ministerial 2021 has been held in which city? जल्दी बताइएगा, अगर आपको याद है तो it is good to go, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, इसको इसको बताइए इसका आंसर क्या होना चाहिए, what should be the correct answer. Third Arctic science ministerial कहां पे हेल्ड हुई 2021 की? जल्दी जल्दी, क्विक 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 क्विक, मैं साइड हो रहा हूं, जल्दी आंसर दीजिएगा, क्विक, ओके जल्दी जल्दी, वेरी गुड वेरी गुड, शाबाश। तो बच्चों यहां पे है टोक्यो जापान, टोक्यो जापान के अंदर जो है ये कॉन्फ्रेंस है, ठीक है, ये मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस जो है third Arctic science ministerial 2021 Tokyo Japan के अंदर है। क्या बात है, पंछी भी आज बहुत तेजी से, yes, The CIBA has developed the country's first vaccine for the deadly viral nervous uh, necrosis disease. Okay, the institute is based in which city? देखिए सीबा ने घातक वायरल नर्वस नेक्रोसिस बीमारी के लिए देश का पहला टीका विकसित किया है। संस्थान किस शहर में स्थित है? आंसर दीजिएगा। ठीक है sir, I am in a college, I will definitely see your recorded video, sorry. Okay no problem यार, आपने अपना नुकसान नहीं कराना है, रिकॉर्डेड देखिए, टू एक्स पे देखिए, वन एक्स पे देखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट हमेशा याद रखिए जो कंटेंट है उसको पढ़ना जरूर है, है ना, पढ़ाई जरूर करनी है। बहुत शानदार, बहुत शानदार प्रदर्शन कर रहे हैं। एक बार 50 वॉचिंग लाइव होने चाहिए तभी यहाँ पे दिल को संतुष्टि मिलेगी, है ना। तो जल्दी बताइएगा ये जो सीबा है, सी आई बी ए, ये कहाँ पे है बच्चों? जल्दी बताइएगा, इट इज वेयर. हाँ जी बताइए बताइए। हाँ तो इट इज लखनऊ, चेन्नई, कोलकाता या न्यू दिल्ली। ठीक है, इसने कंट्री की पहली वैक्सीन बनाई है, किसके लिए बच्चों? किसके लिए? Deadly viral nervous necrosis disease के लिए। एक बार सबके सब नेक्रोसिस कमेंट सेक्शन में लिखेंगे, और नेक्रोसिस जो डिजीज है उसके लिए जो कंट्री की पहली वैक्सीन बनाई है वो बच्चों चेन्नई बेस्ड सीबा ऑर्गेनाइजेशन ने बनाई है। So it is Chennai based, it is Chennai based. तो क्या लिखेंगे आप, क्या लिखेंगे? कोलकाता नहीं है बच्चों, it is not in Kolkata, it is in Chennai based CIBA जो ऑर्गेनाइजेशन है इसने ये कंट्री की फर्स्ट वैक्सीन बनाई है, किसके लिए? नेक्रोसिस डिजीज के लिए। जल्दी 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 इसको लिखना है आपने। वेरी गुड, वेरी शाबाश शाबाश। तो ये जो वायरल नर्वस नेक्रोसिस डिजीज है, इसके बनाने वाली जो Chennai based Central Institute of back brackish water, Central Institute of Brackish Water Aquaculture जो ऑर्गेनाइजेशन है उसने ये डेवलप किया है। जल्दी सवाल, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। Where is the first ever India France Australia trilateral foreign ministerial dialogue held? ठीक है, तो पहली बार भारत फ्रांस ऑस्ट्रेलिया त्रिपक्षीय विदेश मंत्री स्तरीय संवाद कहां आयोजित किया गया है? बताइए। इटली में किया गया है, ठीक है, उसके बाद दिल्ली में किया है, न्यूयॉर्क या लंदन में? बताइए। शाबाश, बेहतरीन। कहां पे किया गया है? The first ever India France Australia trilateral foreign minister dialogue was held in where? कहां पे हुआ है बच्चों? जिन जिन बच्चों के सवाल गलत आ रहे हैं, मतलब जो आंसर गलत दे पा रहे हैं, मतलब जिनको नहीं आइडिया है, है ना, जिनको आइडिया नहीं है, वो क्या करेंगे, वो आ, अपने कमेंट सेक्शन के अंदर ही थोड़ा सा लिख लेंगे सवाल को, इंडिया फ्रांस एंड ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, इंडिया फ्रांस ऑस्ट्रेलिया मीट, है ना, इस तरीके से लिख लिया और लिख दिया क्या आंसर। आंसर क्या है बच्चों? इसका आंसर है न्यूयॉर्क। क्या है? सॉरी, न्यूयॉर्क। इसका आंसर क्या है बच्चों? न्यूयॉर्क। क्लियर हो चुका है? इसका आंसर क्या है? न्यूयॉर्क। अरे न्यूयॉर्क नहीं है इसका आंसर, एक मिनट, लंदन इसका आंसर है। It is not New York, वो मैं आपका पढ़ रहा था आंसर, लेकिन इट इज लंदन, ठीक है, यूके लंदन के अंदर है, बहुत ध्यान से समझिएगा। आईएफए मीट कहां पे हो रहा है? न्यूयॉर्क में नहीं हो रहा है, सॉरी बाय मिस्टेक मैंने बोल दिया, इट इज इन लंदन। समझ आ गया? यूके लंदन के अंदर है, समझ आ गया? जल्दी इसको दोबारा से लिख दो, कमेंट सेक्शन के अंदर दोबारा से लिख दो, it is IFA meet London के अंदर हो रहा है, जल्दी से जल्दी लिख देना, ठीक है। कहां पे हो रहा है? The first ever, the first ever India France Australia जो फॉरेन मिनिस्टर का डायलॉग है, ये कहां पे हो रहा है? यूके का शहर है लंदन, वहां पे हो रहा है, ठीक है, यूके का शहर है लंदन, वहां पे हो रहा है। और ये याद रखिएगा, जो जी सेवन फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग हो रही है, जी सेवन फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग हो रही है, ग्रुप ऑफ सेवन मिनिस्टर्स की मीटिंग हो रही है, उधर उसी के वहीं पे आपको लंदन के अंदर जो है ये मीटिंग भी मिलती हुई दिखेगी। अच्छा, मुझे एक सवाल बताइएगा, जी सेवन में क्या रशिया पार्ट है कि नहीं? जी सेवन का हिस्सा रशिया है कि नहीं? ये आंसर आप लोग देंगे। जी सेवन का हिस्सा रशिया है कि नहीं, ये आंसर आप सब लोग देने वाले हो। Done done, very good. IFA कहां पे? लंदन में। Very good, very good. The first ever India France, अच्छा ये दोबारा से आ गया यही सवाल, जस्ट अ सेकेंड, हाँ चलिए, हाँ अब देखिए, The IAF has planned to set up 100 bed COVID-19 care facility in which city? IAF, Indian Air Force ने ये सेट प्लान किया है कि 100 बेड कोविड नाइनटीन फैसिलिटी जो है वो कौन सी सिटी में करेंगे। आईएएफ का मतलब क्या है? Indian Air Force. Indian Air Force ने ये प्लान किया है, तो बताइएगा कहाँ पे ये करने वाले हैं, ठीक है, जल्दी बताइएगा।
ठीक है, सो इसका आंसर क्या है? बेंगलुरु। बेंगलुरु में इंडियन एयरफोर्स ने प्लान किया है कि 100 बेड फैसिलिटी ये सेटअप करेंगे बेंगलुरु में। नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। नेक्स्ट सवाल is the Resilience Foundation, the Resilience Foundation will set up 1000 bedded COVID care facility in which Reliance, Reliance Foundation setup करेगा 1000 bedded COVID care facility in which city? जल्दी बताइएगा। हाँ, तो जामनगर, रिलायंस का बहुत बड़ा एक, अ, सेटअप है जामनगर के अंदर, वहां पे ये कोविड केयर फैसिलिटी को सेटअप किया जाएगा। ओके, नेक्स्ट इज, अच्छा ये बात याद रख लेना, जनवरी से दिसंबर का कंप्लीट डिफेंस करंट अफेयर्स आपके सामने आ रहा है सेवा के लिए। कब आ रहा है? एमसीक्यू प्लस निमोनिक्स दोनों होंगे। लाइव कल होगा 8 बजे सुबह 5 जनवरी को, 5 जनवरी मतलब कल होगा, ठीक है। तो आप सभी ने कल जो है आ जाना है और जबरदस्त तरीके से 3-4 सवाल हम लोग पक्के कर लेंगे अपने। देखिए Dominic Ongwen, Dominic Ongwen who was convicted by International Criminal Court for war crimes is from which country? ठीक है, जो डोमिनिक ओगवेन है, डोमिनिक ओगवेन है जिसने अंतर्राष्ट्रीय अपराध न्यायालय ने आ, यु-, युद्ध अपराधों के लिए दोषी ठहराया था, किस देश से है? सूडान से, युगांडा से, नाइजीरिया से या इराक से? जल्दी बताइएगा। डोमिनिक ओगवेन कहां से बिलोंग करता है? जल्दी जल्दी जल्दी, शाबाश। कहां से है बच्चा? सही भी आंसर दे रहा है, बिल्कुल सही आंसर दे रहा है। यार आप ये सोचिए कि आप इतने सारे बच्चे देख रहे हैं, है ना, और लाइक कितने सारे हैं आप खुद जानते हैं। अब आ-, आगे आपको पता है क्या करना है, आगे आपको पता है क्या करना है, राइट। तो डोमिनिक ओगवेन जो है वो आईसीसी कोर्ट से, आ, युद्ध अपराधी घोषित किए गए हैं। ये डोमिनिक ओगवेन जो है वो युगांडा, युगांडा से ताल्लुक रखते हैं। किससे तो ताल्लुक रखते हैं? युगांडा से। तो आपने क्या करना है, डोमिनिक इस तरीके से लिख देंगे, डोमिनिक, डोमिनिक जो है कहां से बिलोंग करता है? युगांडा से। कहां से? युगांडा से। ऐसे फिल्मों में आता है ना, युगांडा के जंगलों से आया है ये इंसान, ऐसा कुछ इस तरीके से है ना, इस तरीके से, राइट। तो युगांडा के जंगलों से ये डोमिनिक आया है, ठीक है, क्लियर। अब देखिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं कि नाइनटीन्थ मीटिंग, नेक्स्ट सवाल क्या है बच्चों, nineteenth meeting of JSC on India Bangladesh cooperation, JSC on India Bangladesh cooperation in the energy sector was held in which city? ठीक है, ऊर्जा क्षेत्र में ये जो मीटिंग हुई है, ये मीटिंग नाइनटीन्थ मीटिंग हुई है, ये कौन सी सिटी में ऑर्गेनाइज की गई? ऊर्जा क्षेत्र की ये जो नाइनटीन्थ मीटिंग है ये कौन से जगह पे ऑर्गेनाइज की गई?
हाँ, तो यहाँ पे हर बच्चा क्या आंसर दे रहा है, हर बच्चा बहुत ही अच्छा आंसर दे रहा है, जो भी आंसर दे रहा है। और दो, और दो, सबके सब आंसर दो, सबके सब आंसर दे दीजिए। वेरी गुड, वेरी गुड, शाबाश, है ना, बहुत बेहतरीन, बहुत बेहतरीन। ठीक है, सबके सब आंसर दोगे यार, ऐसे ऐसे कोई भी नहीं होना चाहिए जो आंसर ना दे। वेरी वेरी गुड। तो इट्स आंसर इज, आंसर क्या है बच्चों? आंसर है ये जो नाइनटीन्थ मीटिंग हुई है, नाइनटीन्थ मीट हुआ है, ये कहाँ पे हुआ है? ये हुआ है ढाका में, बांग्लादेश। ठीक है, सो ढाका में इसकी जो है मीटिंग हुई है, ढाका के अंदर। ठीक है, क्लियर हो चुका है। एनर्जी मीट हुई है कहाँ पे? ढाका में। क्लियर हो चुका है, वेरी गुड। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, कौन सा institute? Serum Institute of India and US based Novavax signed an agreement for the supply of Novavax COVID-19 vaccine in India. The institute was based on at कहाँ पे? देखिए ये जो सेरम इंस्टीट्यूट है ना, सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है ना, ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था, बहुत ज़्यादा न्यूज़ के अंदर था, बहुत ज़्यादा न्यूज़ के अंदर था। तो हमें पता होना चाहिए कि ये सेरम इंस्टीट्यूट जिसने भारत को इतना प्राउड फील कराया, ये कहाँ पे सिचुएटेड है? It is Pune, yes it is in Pune, बिल्कुल याद रखिएगा, it is in Pune. Done. चलिए next is which international airport, next क्या है, which international airport has received, चलिए which international airport has received a mass fever screening systems to enhance the screening process of passenger. यात्रियों की स्क्रीनिंग प्रक्रिया को बढ़ाने के लिए किस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर मास फीवर स्क्रीनिंग सिस्टम लगाया गया? IGI airport, Rajiv Gandhi, Kempegowda international airport या कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट? बताइएगा क्या लगता है आपको, बताइए। हाँ जी, सबके सब आंसर दे दीजिए ताकि आप सब जो है या तो सही होगा या गलत होगा, ज़्यादा से ज़्यादा इतना ही होगा। वेरी गुड, हम्म, शाबाश शाबाश शाबाश, very good very good very good. तो what is the correct answer?
चलिए, तो इसमें क्या है, Rajiv Gandhi international airport, Rajiv Gandhi international airport में इस तरीके का मास फीवर स्क्रीनिंग सिस्टम लगाया गया है, मास फीवर स्क्रीनिंग सिस्टम को लगाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल क्या है बच्चों? नेक्स्ट सवाल है Indian PM Modi and Chinese president, ठीक है, Jinping meet at which of the following historical places, ठीक है, कहाँ पे वो मिले थे, ठीक है, which of the following historical places, जल्दी आंसर दीजिएगा, बताइए, है ना। तो PM Modi and president Jinping जो है वो कहाँ पे मिले हैं? वो मिले हैं मामलापुरम में। कहाँ पे मिले हैं बच्चों? मामलापुरम में। ये सेकंड इनफॉर्मल उनकी समिट है, सेकंड इनफॉर्मल समिट है मामलापुरम तमिलनाडु में, मामलापुरम तमिलनाडु में ये लोग मिले थे, राइट। अब देखिए next is which of the following place of Punjab is connected through Kartarpur corridor, which of the following place of Punjab जो है is connected through Kartarpur corridor, जल्दी बताइएगा। होशियारपुर हो गया, गुरदासपुर हो गया, अमृतसर हो गया या नवा शहर हो गया, कौन सा प्लेस है? अब देखिए करतारपुर कॉरिडोर हमेशा न्यूज़ में रहता है, करतारपुर कॉरिडोर हमेशा न्यूज़ में रहता है, तो आपको ये सवाल जो है आप लगा सकते हैं, आइडिया क्या होना चाहिए, जल्दी जल्दी जल्दी। हाँ जी, यस यस यस, शाबाश। तो यहाँ पे है अमृतसर, राइट। सो अमृतसर इतने, ये याद रखिएगा, इट इज इन अमृतसर, तो इस तरीके से आपने याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, where did the thirty first international conference on Sindh held, कब ये थर्टी फर्स्ट इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस जो है सिंध हेल्ड हुई थी? It was held in New York, ठीक है, पेरिस, लंदन या वॉशिंगटन, कहाँ पे ये हेल्ड हुई है? जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी, क्विक इसका आंसर चाहिए। क्या आंसर है? Where did the thirty first international conference on Sindh held, कहाँ पे ये इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई है सिंध की, सिंधी कॉन्फ्रेंस, क्विक। अच्छा, आई थिंक मेरे हिसाब से मुझे ये लगता है, मुझे ये लगता है आपके रिएक्शंस को देख के कि ये सवाल जो है बड़े लेटेस्ट सवाल मैंने पूछ लिए हैं, ऐसा है क्या? हम्म, बताइए, did I ask something which is very very latest?
यस सर, हाँ ठीक है, ठीक है, अंडरस्टूड। तो ये है लंदन। इसका आंसर क्या है बच्चों? इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है लंदन। तो थर्टी फर्स्ट, थर्टी फर्स्ट जो इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है, थर्टी फर्स्ट इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है किसके ऊपर? ऑन सिंध। किसके ऊपर है? सिंध। तो ये कहाँ पे ऑर्गेनाइज हो रही है? लंदन के अंदर हो रही है। कहाँ पे बच्चों इंटर, अ, ऑर्गेनाइज हो रही है? वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस। कौन सी है? World Sindhi Congress. Thirty first international congress on Sindh is going to held in London, is going to held in London. समझ आया कि नहीं आया? ठीक है, थर्टी फर्स्ट क्लियर हो चुका है। अब देखिए नेक्स्ट हम लोग सवाल देखते हैं। नेक्स्ट का सवाल, अ, उत्तर दीजिएगा। Which country, which country first private launch pad has been set up by the Agnikul Cosmos at Sriharikota? Sriharikota. तो श्रीहरिकोटा में अग्निकुल कॉस्मोस द्वारा किस देश का पहला निजी लॉन्च पैड स्थापित किया गया था? जल्दी बताइएगा, क्या लगता है किस देश का लॉन्च पैड स्थापित किया गया था? बताइए। सो, इसका आंसर क्या है? इंडिया का first private launch pad was set up by Agnikul Cosmos at Sriharikota. तो इंडिया का ये लॉन्च पैड स्टैब्लिश किया गया था। ये आपको इन्फॉर्मेशन पता ही है क्या इसमें करना है। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। President of which country will be the chief guest at Republic Day celebration in, in, uh, in India 2023? 2023 में, 2023 में क्या होगा? अ, जो हमारा, अ, अ, रिपब्लिक डे है उसमें जो प्रेसिडेंट किस कंट्री के होंगे, जो चीफ गेस्ट होंगे? जापान के होंगे, चाइना के होंगे, इजिप्ट के होंगे या ओमान के होंगे? जल्दी बताइएगा। ये सवाल, ये सवाल का उत्तर तो दे ही सकते हैं, ठीक है। तो कौन होंगे? आंसर दीजिएगा, क्विक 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 क्विक। शाबाश, very good very good very good very good. तो यहाँ पे ज्यादातर बच्चे क्या कह रहे हैं? सी। तो सी से मुझे याद आ गया सीसी, है ना? क्या याद आ गया? सीसी। तो हमारे जो अब्दुल, अब्दुल फतेह अल सीसी है, अब्दुल फतेह अल सीसी है, will be the chief guest at Republic Day celebration in January. मतलब अभी जो, अ, 24 दिन के बाद आएगा या 23 दिन के बाद आएगा, अब्दुल फतेह अल सीसी, अब्दुल फतेह अल सीसी, ठीक है, इजिप्शियन प्रेसिडेंट है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। Researchers discovered 5 new species of black coral coast in the Great Barrier Reef and Coral Sea of the coastal of Australia of which country? ठीक है, रिसर्चर्स ने डिस्कवर किए हैं 5 new species of black coral reef in the Great Barrier and Coral Reef of Australia of which country? जल्दी बताइएगा, what should be the correct answer?
हाँ जी बताओ। अब देखो ये तो सिंपल है ना यार, ग्रेट बैरियर रीफ हमने कहाँ पढ़ा था? ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पे पढ़ा था? ये बेसिकली एक कोरल रीफ है, कोरल रीफ का टाइप है, ठीक है। कोरल रीफ जो होती हैं उनके भी टाइप्स होते हैं, तो ग्रे बैरियर रीफ भी होता है एक। तो बैरियर रीफ जो ग्रेट बैरियर रीफ है वो आपने कहाँ पढ़ा था? ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में। क्लियर? तो ऑस्ट्रेलिया में इसका सही आंसर है, ऑस्ट्रेलिया में आपको ये स्पीशीज देखने को मिलेंगी। अब देखिए नेक्स्ट सवाल है twenty third hornbill festival. Twenty third hornbill festival जो है वो ऑर्गेनाइज होगा कौन से स्टेट में? Is going to be organised in which state? Is going to be organised in which state? Maharashtra में, नागालैंड में, त्रिपुरा या कर्नाटका में? जल्दी बता दीजिए, ठीक है, जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी जल्दी, क्विक। सिंपल सवाल है ना, क्योंकि ये देखिए हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है हमेशा हमेशा पेपर में पूछा जाता है हॉर्नबिल फेस्टिवल। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? What should be the correct answer? हाँ, मणिपुर तो है ही नहीं ऑप्शन, त्रिपुरा होना चाहिए। आप क्या कह रहे हैं? त्रिपुरा नहीं, आप सबके सब क्या कह रहे हैं? नागालैंड, है ना। यू ऑल आर सेइंग कि नागालैंड है। तो देखिए, तो हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है, हॉर्नबिल फेस्टिवल ये कहाँ पे है? हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में है। कहाँ पे है? नागालैंड में है, ठीक है, नागालैंड में है। क्लियर हो चुका है, नागालैंड में है, ठीक है, right, okay. Now which state government appointed Prasoon Joshi as its brand ambassador? कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिसने प्रसून जोशी को ब्रांड एम्बेसडर सेलेक्ट किया है? राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश या उत्तराखंड? बताइएगा किस स्टेट गवर्नमेंट ने प्रसून जोशी को क्या डिक्लेयर किया है कि ये हमारे ब्रांड एम्बेसडर होंगे? जल्दी आंसर दीजिएगा, quick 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 quick. Very good Upasana, Divyanshi, skip skip नहीं करना है, कुछ ना कुछ तो आंसर दे दो। हाँ ठीक है, प्रसून जोशी को अपॉइंट किया गया है बाय उत्तराखंड गवर्नमेंट। तो उत्तराखंड गवर्नमेंट ने प्रसून जोशी को अपॉइंट किया है, प्रसून जोशी को अपॉइंट किया है as the brand ambassador Uttarakhand government ने, ठीक है। उत्तराखंड गवर्नमेंट ने प्रसून जोशी को इसका अपना ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है। Who has been appointed as a member of UPSC? अभी रिसेंटली यूपीएससी का चेयरपर्सन होता है, यूपीएससी का चेयरपर्सन होता है और बाकी उसके मेंबर्स होते हैं। तो मेंबर्स की कैटेगरी में किसको नया नया अपॉइंट किया गया? कृति मलिक, श्रुति सिंह, प्रीति सुदान या फिर शिवांगी पंचाल? जल्दी आंसर दीजिएगा, कोई आंसर दीजिए। हाँ जल्दी बताइए। <clears throat> वो पहले हेल्थ सेक्रेटरी भी रह चुकी हैं, फॉर्मर फॉर्मर हेल्थ सेक्रेटरी।
ठीक है, तो इनका नाम क्या है? इनका नाम है प्रीति सुदान। क्या नाम है इनका? प्रीति सुदान। ठीक है, फॉर्मर हेल्थ सेक्रेटरी जो है वो प्रीति सुदान रह चुकी है, मेंबर ऑफ यूपीएससी। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, two volcanic eruptions, two volcanic eruptions, two volcanic eruptions in Kamchatka peninsula Siberia region erupted in which country? ठीक है, कामचटका प्रायद्वीप साइबेरिया क्षेत्र में दो ज्वालामुखी विस्फोट किस देश के हुए? कनाडा, रशिया, यूएसए या ऑस्ट्रेलिया? जल्दी आंसर दीजिएगा। कामचटका, जल्दी बताइए। साइबेरियन रीजन, तो कामचटका पेनिनसुलर साइबेरियन रीजन, ठीक है, तो ये याद रखना कामचटका ये कहां पे है? साइबेरियन रीजन में है, without any doubt, yes. But जो सब के सब बच्चे कह रहे हैं it is in Russia, it is in Russia, याद रखिएगा, it is in Russia, done, it is in Russia. ठीक है, तो देखो ऐसा सवाल जरूरी नहीं है कि आपको सेम टू सेम सवाल पूछा जाए, but they can ask you कि कमचटका साइबेरियन रीजन कहाँ पे पड़ता है और यहाँ पे वोल्केनिक इरप्शन होता है कि नहीं होता है। सर नेटवर्क का बहुत प्रॉब्लम है तो मैं क्या लाइव क्लास ना करूँ तो कोई प्रॉब्लम तो होगी क्या? नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्त, बस क्लास को अटेंड कर लो। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट सवाल है, which country witnessed a significant decline in the maternal mortality ratio? MMR के अंदर जो है बहुत ज़्यादा डिक्लाइन जो है वो देखा गया है, बहुत ज़्यादा डिक्लाइन जो है वो देखा गया है। ठीक है, जल्दी बताइएगा, रशिया, इंडिया, जर्मनी या ऑस्ट्रेलिया, जिसमें MMT maternal MMR maternal mortality ratio जो है वो काफ़ी ज़्यादा कम देखा गया है। मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो जो है वो काफ़ी ज़्यादा कम देखा गया है, जल्दी बताइएगा। मतलब कि बहुत ज़्यादा डिक्लाइन हुआ है, मतलब ये हमारे लिए अच्छी बात है, this is a very good thing, है ना। सोच के देखिए, ऑप्शंस में देखिए, ऑप्शंस को देखिए, मैटरनल जहाँ पे महिलाएं जो है उनकी मृत्यु हो जाती है, मृत्यु हो जाती है जैसे वो डिलीवरी करती हैं, you know, तो उस टाइम पे क्या होता है उनकी वो सरवाइव नहीं कर पाती क्योंकि उनका पोषण सही नहीं होता है ना, कुपोषण की शिकार होती हैं और भी बहुत सारे सोशल हेल्थ इश्यूज होते हैं, प्रेशर होता है, इस वजह से। तो कहाँ पे आपको ये चीज़ में सिग्निफिकेंट डिक्लाइन देखने को मिलेगा? अब देखो बच्चों, यहाँ पे ना, यहाँ पे नॉलेज नहीं, यहाँ पे लॉजिक काम आ सकता है। अब मैं आपको लॉजिक बताऊंगा, फिर आप बताइएगा कि सर लॉजिक सेट बैठता है, समझ आ रहा है अब, है ना। अब देखिए ये जितनी भी कंट्रीज हैं, ये जितनी भी कंट्रीज हैं इंडिया को छोड़ के, ये सारी डेवलप्ड कंट्रीज हैं और डेवलप्ड कंट्रीज में ये सारी चीज़ें ज़्यादा मायने नहीं रखती। यहाँ पे डेवलप्ड कंट्रीज में महिलाओं को बहुत ज़्यादा अच्छी हेल्थ सुविधाएं होती हैं, सारी चीज़ें सही होती हैं। आप कभी देखिएगा लोग, इंडिया के लोग भाग क्यों रहे हैं इंडिया से?
उनके पास थोड़ा बहुत पैसा कमाने वाली बात भी है, लेकिन जो सुविधाएं डेवलप्ड नेशंस में मिलती हैं वो इंडिया में नहीं मिलेंगी। India is still growing country, जहां पे हम लोग अभी भी कुपोषण से लड़ रहे हैं, एजुकेशन से लड़, इलिटरेसी से लड़ रहे हैं, हम लोग चाइल्ड मोर्टेलिटी रेशियो से लड़ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे चार पांच जो ऑप्शन है, यहाँ पे जो चार ऑप्शन है, इसमें तीन ऑप्शंस तो डेवलप्ड कंट्रीज के हैं। तो डेवलप्ड कंट्रीज में ये सारी चीज़ें नहीं देखी जाती, डेवलप्ड कंट्रीज में ये सारे मुद्दे नहीं होते, वहाँ सब कुछ ठीक होता है, मतलब ये इस कैटेगरी के चीज़ों में। तो इंडिया ने सिग्निफिकेंट डिक्लाइन दिखा है मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो में। नेक्स्ट सही, नेक्स्ट है World AIDS Day is being celebrated on which day? कौन से दिन जो है वर्ल्ड एड्स डे जो है सेलिब्रेट होता है? जल्दी बताइएगा, फिफ्थ, फोर्थ, फर्स्ट या सेकंड। वर्ल्ड एड्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? कब सेलिब्रेट किया जाता है बच्चों बता दो यार, जल्दी बताना, वर्ल्ड एड्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? ठीक है, कब सेलिब्रेट होता है? अच्छा, तो आप सब क्या कह रहे हैं, इट्स, ये सेलिब्रेट होता है फर्स्ट दिसंबर को, ये सेलिब्रेट होता है फर्स्ट दिसंबर को। समझ आया? तो सबके सब लिखेंगे first December, very good, first December को ये सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, fifty third international film festival, fifty third international film festival of India was held in which state? Goa के अंदर, मणिपुर के अंदर, सिक्किम के अंदर या उत्तर प्रदेश के अंदर? जल्दी बताइएगा। Fifty third, fifty third international film festival, fifty third international film festival जो है ये कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है, किया गया? जल्दी बताइएगा, quick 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 quick, very good. तो ऑलमोस्ट सभी बच्चे आंसर दे रहे हैं, है ना? क्या आंसर दे रहे हैं, चलो देखते हैं। It is being celebrated in Goa. कहाँ पे सेलिब्रेट होता है? गोवा में होता है। कहाँ पे होता है बच्चों? गोवा के अंदर fifty third international film festival celebrate होता है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल क्या है? एरो इंडिया 2023। क्या है सवाल? Aero India 2023 is to be held 13 से लेके 17 फरवरी 2023 तक इन विच सिटी? तो 17 से 13 से लेके 17 फरवरी तक 2023 तक एरो इंडिया 2023 ऑर्गेनाइज किया जाएगा कौन सी सिटी में? It's to be organised in Surat, Pune, Jaipur या बेंगलुरु। बताइएगा क्या आपको आंसर लगता है, what should be the correct answer? कहाँ पे होगा? सब बच्चे आंसर दे ही रहे हैं वैसे तो, वेरी गुड, बहुत शानदार। Bengaluru, Bengaluru, okay okay, very good very good very good, okay. चलिए, तो आप क्या कह रहे हैं? आप कह रहे हैं सब बेंगलुरु होना चाहिए इसका आंसर। यस, तो एरो क्या है? एरो इंडिया एरो इंडिया 2023, 2023 जो है वो ऑर्गेनाइज कहाँ पे हो रहा है? बैंगलोर के अंदर, बैंगलोर कर्नाटका के अंदर। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। Vistara is to merge with Air India by which year? Vistara जो है वो एयर इंडिया के साथ मर्ज हो जाएगी कौन से साल में? जल्दी बताइएगा। न्यूज़ के अंदर था तो आप बताएंगे कि Vistara is to merge with Air India कौन से ईयर में? विस्तारा मर्ज होगा कौन से साल में? विस्तारा मर्ज हो जाएगा। तो आपने बोला सर 2024 में होना चाहिए, तो यस 2024 में जो है विस्तारा मर्ज हो जाएगा एयर इंडिया के साथ, विस्तारा मर्ज हो जाएगा एयर इंडिया के साथ। नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। Which bank, which bank is to continue to operate as an Indian private sector bank? कौन सा बैंक है जो भारतीय निजी क्षेत्र के बैंक के रूप में काम करना जारी रखेगा? एसबीआई, आईसीआईसीआई, आईडीबीआई या पीएनबी? जल्दी बताइएगा कौन सा आपको लगता है what should be the correct answer, जो इंडियन प्राइवेट सेक्टर बैंक के तौर पे ही काम करता रहेगा। हाँ, हाँ जी बताइए क्या आंसर लग रहा है? इट इज आईसीआईसीआई? नहीं, यहाँ पे बच्चा आईडीबीआई भी कह रहा है, सो यहाँ पे क्या आंसर है? आईडीबीआई। तो IDBI is a bank, IDBI is a bank जो क्या करेगा? Which will continue to operate as an Indian private sector bank, which will continue to operate as an Indian private sector bank, IDBI. Next इसमें है United Nation panel, a UN panel has recommended that which country's Great Barrier Reef is to be listed as World Heritage Site in danger. ठीक है, संयुक्त राष्ट्र के एक पैनल ने सिफारिश की है कि किस कंट्री के ग्रेट बैरियर रीफ को खतरे में विश्व विरासत स्थल के रूप में सूचीबद्ध किया जाना चाहिए। अब इसका आंसर तो आप सब दे, दे ही सकते हैं, सब दे सकते हैं। वेरी गुड, वेरी गुड। क्या है इसका आंसर बताइएगा। हाँ, क्या बोला आपने? शाबाश शाबाश, राइट। इसका आंसर है बच्चों ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, इसका आंसर क्या है? ऑस्ट्रेलिया। शाबाश। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, ऑस्ट्रेलिया, डन। चलिए अब नेक्स्ट सवाल क्या है? हाँ, Jitendra Singh of which state, Jitendra Singh of which state receive the national Gopal Ratna award 2022? Jitendra Singh जो कौन से स्टेट के हैं जिन्होंने रिसीव किया नेशनल गोपाल रत्ना अवार्ड 2022? जल्दी बताइएगा, हरियाणा, वेस्ट बंगाल, सिक्किम या झारखंड? जल्दी बताइए। जितेंद्र सिंह जो है कौन सी स्टेट के हैं जिनको नेशनल गोपाल रत्ना अवार्ड मिला है 2022? ये सवाल तो मैं करा चुका हूं आपको, है ना? शाबाश, ठीक है। तो जितेंद्र सिंह जो है हमारे जीतू भैया जो हैं, जीतू भैया ये बिलोंग करते हैं हरियाणा से।
हरियाणा से बिलोंग करते हैं, ठीक है। कहाँ से बिलोंग करते हैं? हरियाणा से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल क्या है बच्चों? Okay, what is the next question? अच्छा, मुझे लगता है कि बस हमारा आज इतना ही कंटेंट था। आज की क्लास में हम लोग इतना ही पढ़ने वाले थे। I hope आपको मज़ा आया होगा और मैं आप सभी से एक्सपेक्ट करता हूं कि आप लोग कल की क्लास जो है, ये वाली क्लास, ये वाली क्लास सुबह आठ बजे होने वाली है बच्चों। ये वाली क्लास सुबह आठ बजे होगी, कल होगी। यहाँ पे कंप्लीट डिफेंस करंट अफेयर्स पढ़ लेंगे, इसका आपको पीडीएफ मिल जाएगा, आपको एमसीक्यूज मिल जाएंगे। तो हम थ्योरी प्लस एमसीक्यूज दोनों पढ़ने की कोशिश करेंगे और आपका कोशिश होगी कि पूरा का पूरा जितना भी कंटेंट है वो आपको मिल जाएगा सही सलामत आपके हाथ में। और इसके अलावा एक और इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी को दे देता हूँ, आपके काम की इन्फॉर्मेशन है इसीलिए बता रहा हूँ। देखिए हमारा जो है CDS का बैच जो है लाइव हो चुका है, आप वो बैच ले सकते हैं। यहाँ पे बच्चा पूछ रहा था कि सर मैं AFCAT का टेस्ट सीरीज़ लेना चाहती हूँ तो क्या मैं ले सकती हूँ? बिल्कुल ले सकते हो, मैं प्रोसेस बता देता हूँ, उसके हिसाब से आप ले सकते हैं। देखिए ये है वेबसाइट, आपने सिंपल जो प्रोसेस बता रहा हूँ वो वेबसाइट जो है आपने फॉलो करनी है। चार बजे क्लास होगी, हंड्रेड एंड वन परसेंट क्लास होगी, ठीक है। अब देखिए ये है ऑल कोर्सेज, ऑल कोर्सेज में गए, आपने डिफेंस को क्लिक कर लिया है ना। क्लिक करने के बाद ये डिफेंस महापैक होता है बच्चों, जिसमें आप क्या कर सकते हैं, जो भी एग्जाम हमारे आते हैं उनके लाइव बैचेस को सिलेक्ट करके आप शुरुआत कर सकते हैं अपनी क्लासेस की। अभी देखिए जैसे CAPF का असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर का एग्जाम आया है ना, आया तो आप अगर सिर्फ AFCAT के स्टूडेंट होंगे, AFCAT का आपने कोर्स लिया होगा तो आप इस CRPF वाले की तैयारी नहीं कर सकते। लेकिन अगर आपने डिफेंस महापैक लिया होगा तो इसमें आप CRPF वाले की भी तैयारी कर सकते हैं। आगे क्या पता CAPF असिस्टेंट कमांडेंट आ गया तो उसकी तैयारी भी कर सकते हैं, बिकॉज ये डिफेंस महापैक है, सारे एग्जाम्स की तैयारी इससे हो सकती है, है ना। सारे नहीं, मतलब जो जो आपके फेवर पसंदीदा एग्जाम है, अच्छे लेवल के एग्जाम होंगे या जो भी होंगे उस हिसाब से, ठीक है। कल आठ बजे, बिल्कुल आठ बजे होगी। तो बात ऐसी है बच्चों कि ये डिफेंस महापैक को अगर लेना चाहते हो, इसमें सब कुछ आपको मिल जाएगा। डबल वैलिडिटी दोबारा से यहाँ पे मिल रही है और इसको आपने क्लिक करना है। जैसे ही आपने क्लिक किया, बाय नाउ का ऑप्शन आ गया और यहाँ पे आपने रेफरल कोड जो मैं आपको बताता हूँ, जो कि आपने इस्तेमाल करना है, वाई फाइव एट एट। जैसे आपने रेफरल कोड इस्तेमाल कर लिया, यहाँ पे आपने क्लिक कर लिया, बत्तीस सौ रुपये का मिल गया। बारह प्लस बारह, दो साल का काम आपका फिक्स हो गया। दो साल तक बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ाई कीजिएगा विदाउट एनी डाउट, ठीक है। तो आपने इस तरीके से तैयारी करनी है। बाकी मैं आपको AFCAT की बता देता हूँ। AFCAT का क्या है, AFCAT का ये कोर्स है, है ना। बट आप कह रहे हैं कि सर मुझे ना टेस्ट सीरीज़ लेनी है, है ना, टेस्ट सीरीज़। तो देखिए ये AFCAT की टेस्ट सीरीज़ है, तीन सौ रुपये की, ठीक है, ये एमसीक्यूज हैं, ठीक है, उसके बाद डिफेंस महा टेस्ट सीरीज़ है, राइट, और ये सारे प्राइम टेस्ट सीरीज़ है, है ना। अब जैसे ये टेस्ट सीरीज़ को आप क्लिक करेंगे, है ना, यहाँ पे आप जाएंगे और ये आपको व्यू ऑफर आ जाएगा। क्लिक कर दिया, तीन सौ रुपया दिखा रहा है, लेकिन अगर आप यहाँ पे क्लिक करके देखिए, अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, ठीक है, और Y five eight eight S लगाएंगे, एस लगाना पड़ेगा आपको, ठीक है, क्योंकि ये सारी टेस्ट सीरीज के लिए बैचेस लेने हैं तो बैचेस के लिए तो वाई फाइव एट एट लगाना है। यहाँ पर भी आपको पचास रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा और ये ढाई सौ रुपये की टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएगी। ये वैसे तीन सौ की थी, आप ढाई सौ की मिल जाएगी। तो दिस इज द प्रोसेस. अगर आपको लगता है तो you can go ahead with this. PDF कहाँ मिलेगी? पीडीएफ जो है इसी लेक्चर के नीचे गो पीडीएफ में जाना, पंद्रह बीस मिनट में वो पीडीएफ अपलोड हो जाएगी, ठीक है। So I see you next time, thank you and जय हिंद, थैंक यू.